समस्या चाहे कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, साधारण मनुष्य भी बुद्धि, विवेक और कर्म से उसका समाधान कर सकते हैं।
Kanha, राधा।
ये तो दाऊ का स्वर है।
हाँ ग्वाले,
दाऊ आप, लगता है आप हमें बहुत देर से ढूंढ रहे हैं, है ना दाऊ?
Kanha, मैं नवरात्रि से देखते आ रहा हूँ, इतने भयंकर भयंकर असुर आए, वह सब अपने आप ही मारे गए। बताओ कैसे?
ये तो अच्छी बात है ना दाऊ?
देखो Kanha, मैं जानता हूँ कि तुम दोनों मिलकर मुझसे कोई सत्य छुपा रहे हो। उस दिन राधा भी देवी लक्ष्मी की बात कर रही थी, बताओ सत्य क्या है?
बस इतनी सी बात। हम अभी आपको सत्य बताते हैं दाऊ। हम हम नहीं नहीं, हम ये बता रहे थे कि ऐसा तो कोई असुर आया ही नहीं।
राधा, Kanha, तुम दोनों को क्या लगता है कि बलराम के पास केवल बल है? नहीं।
दाऊ, ये आप क्या कह रहे हैं? ये आपके पास बल नहीं है?
Kanha, बात को मत बदलो। मैं यह कह रहा था कि मेरे पास बल ही नहीं अपितु बुद्धि भी है। इसलिए बताओ कि जो असुर आए वह कैसे मारे गए, अन्यथा।
दाऊ, आप सत्य कह रहे हैं, बहुत असुर आए थे और सबका अंत किया देवी शक्ति ने, है ना ग्वाले?
हाँ गोपी, हाँ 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 दाऊ, नवरात्रि थी ना, इसलिए देवी शक्ति ने हमारी रक्षा की उन असुरों से।
अच्छा, तो उन असुरों को देवी दुर्गा ने मारा था। और वो एकंगा की शक्तियां जो आई थी उनको किसने मारा?
दाऊ, उनको देवी लक्ष्मी ने धारण किया।
देवी लक्ष्मी ने? देवी लक्ष्मी ने धारण किया?
हाँ दाऊ, क्योंकि वो देवी लक्ष्मी का ही रूप थी और इसलिए देवी लक्ष्मी ने उनको अपने भीतर धारण कर लिया, है ना गोपी?
अच्छा, तो ये बात है।
और वो एकंगा, उसका क्या हुआ?
दाऊ, एकंगा को मारने की कोई आवश्यकता नहीं है।
Kanha, अब यह मत कहना कि एकंगा हमारी बहन है और इसलिए तुमने उसे जीवित छोड़ दिया। Kanha, मैं कह रहा हूँ, यदि वह एकंगा मेरे सम्मुख आ गई तो मैं उसे जीवित नहीं छोड़ूंगा। भैया! Kanha! यह कैसे भला है? इतनी बड़ी दानवी।
दाऊ, ये कोई दान भी नहीं अपितु आपकी बहन एकंगा है।
एकंगा? तो यह एकंगा है। इससे तो मैं कितने दिनों से मिलना चाह रहा था। अब आज इसे भी पता चल जाएगा कि मैं बलराम हूँ।
Kanha, बहुत गोल गोल घुमाया है तुमने, आज सीधे सीधे पकड़ में आए हो। आज तुम्हें जीवित नहीं छोड़ूंगी।
किंतु एकंगा, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रही हो?
नहीं राधा, यह हमारी बहन नहीं हो सकती, यह हमारी शत्रु है, इसलिए मैं इसको जीवित नहीं छोड़ूंगा।
दाऊ, इस समय एकंगा का वध करने से अधिक Kanha को बचाने के बारे में सोचना चाहिए।
राधा, Kanha को बचाने का एक ही मार्ग है, इस एकंगा का अंत। इसलिए इस अवसर को मैं अपने हाथ से जाने नहीं दूंगा। और वैसे भी मुझे किसी असुर को मारे हुए बहुत दिन हो गए।
मैं आपसे सहमत हूँ दाऊ। ऐसी बहन किस काम की जो अपने ही परिजनों के शत्रु बन गई हो। किंतु दाऊ, हम इस विशाल का एकंगा का अकेले सामना नहीं कर सकते।
राधा, क्या तुम्हें बलराम के बल पर संदेह है?
नहीं नहीं दाऊ, हमें आप पर पूर्ण विश्वास है, पर उस ग्वाले पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। क्या पता वो हमें छोड़कर अपनी बहन एकंगा की ही रक्षा करने लगे।
हाँ, ऐसा वो कर तो सकता है। तो हम क्या करें राधा?
हाँ, इसलिए तो हम कह रहे हैं कि हमें यशोदा काकी, नंद काका को सबको बुलाकर लाना चाहिए, क्योंकि वो ग्वाला तो केवल यशोदा काकी की बात सुनता है।
राधा, तुम सत्य कह रही हो। Kanha को यह समझाना आवश्यक है कि एक एकंगा हमारी बहन नहीं अपितु सबकी शत्रु है, और इसलिए हमें सभी वृंदावन वासियों को बुलाना ही होगा। चलो राधा।
चलो दाऊ।
एकंगा, मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूँ, इसलिए मुझे नीचे उतार दो। एकंगा, ये मैं अपने लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि तुम मेरा भार सह नहीं पाओगी।
देख रहे हो भद्राक्ष,
नहीं भगवान, मेरा तात्पर्य यह है कि मैं इतनी प्रसन्नता से भर गो, इतनी प्रसन्नता से भर गो कि कछु देख न पा रहा।
आज वो शुभ, वो पावन घड़ी आ गई जब भगवान कंस की आत्मा का एक अंश उस Paramavatar shri krishna में स्थापित होने वाला है। चक्रधारी, आज तो तू स्वयं मेरे चक्रव्यूह में गिर गया।
भगवान, मैं तो ये सोच रहा हूं कि आपको शत्रु कितनी दयनीय अवस्था में है जाएगा कि देखेगा सब पर कछु कर ना सकेगा।
भद्राक्ष, भगवान कंस हूं, दयावान हूं। यदि अब भी वो मेरी शरण में आ जाए तो मैं उसे क्षमा कर दूंगा।
अरे भगवान, आपको तो हृदय इतना विशाल है, है? क्या कहना।
ओ चक्रधारी, भगवान कंस आज तुझे एक मंगल अवसर प्रदान कर रहे हैं। आजा, आजा मेरी शरण में आजा। क्षीर सागर से अधिक सुख प्राप्त होगा तुझे मेरे कंस धाम में। यदि नहीं तो ऐसे ही चुपचाप बैठकर देखता रहे अमंगल अपना इस Paramavatar shri krishna का।
एकंगा, एक बात समझ में नहीं आई, तुम मुझे यहाँ क्यों लेकर आई हो?
ताकि तुम्हारी मृत्यु के बीच में कोई बाधा ना बन सके।
एकंगा, तुम मेरी बड़ी बहन हो, तुम एक बार तो मेरी बात सुन लो।
बहन, मैं किसी की बहन नहीं हूं और कोई मेरा भाई नहीं है। मैं तुम्हारी मृत्यु हूं, मृत्यु।
एकंगा, प्रतिशोध के आग ने तुम्हें अंधा कर दिया है। यथार्थ ने तुमने अपनी आंखें मूंद ली है। एक बार अपनी आंखें खोल कर देखो, फिर तुम्हारे सामने तुम्हारे शत्रु नहीं अपितु तुम्हारा छोटा भाई खड़ा होगा।
बालक, मैं यथार्थ को नहीं देखना चाहती, क्योंकि वहां पे मेरे लिए पीड़ा के अतिरिक्त और कुछ नहीं है।
एकंगा, अपने भाई को मारने से पहले एक बार तो सोच लो।
तुम्हारी मृत्यु के पश्चात मुझे सोचने के लिए बहुत समय मिलेगा।
बहन, क्या अपने छोटे भाई को मारकर तुम्हें दुख नहीं होगा? बस एक अंतिम बार, प्रतिशोध की दृष्टि से नहीं, अभी तो प्रेम की दृष्टि से अपने भाई को देखो।
तुम्हारे कारण मेरे साथ अन्याय हुआ है। तुम्हारे कारण मैं माता की गर्भ से निष्कासित कर दी गई और मुझसे माँ का आंचल छिन गया। और तुम तुम चाहते हो मैं तुम्हें प्रेम की दृष्टि से देखूं? नहीं, मैं तुम्हें क्षमा नहीं कर सकती Kanha, नहीं कर सकती। मेरे अपराधी तुम हो, नंद और यशोदा नहीं। मैं तुम्हें जीवित नहीं छोड़ूंगी।
हाँ बहन, तुम सत्य कह रही हो, मैं तुम्हारा अपराधी हूँ, किंतु एक बार तुम शांत हो जाओ बहन। मैं अपने अपराध का प्रायश्चित करने के लिए तैयार हूँ।
तुम्हारे अपराध का सिर्फ एक प्रायश्चित है, मृत्यु।
बहन, मुझे मृत्यु का भय नहीं है, तुम्हारे लिए मैं मर भी सकता हूँ, किंतु यदि मुझे कुछ हो गया तो मेरे मैया बाबा जीवित नहीं रह पाएंगे। इसलिए हमें इस समस्या का समाधान ढूंढना ही होगा बहन।
तुम्हारे कर्म में ही नहीं, तुम्हारी बातों में भी छल है।
बहन, यदि मुझे तुमसे छल करना होता तो मैं तुम पर प्रहार करता, तुमसे बचता नहीं। और यहाँ मैं तुमसे छल नहीं अपितु तुम्हारा न्याय करने आया हूँ।
जिसके साथ जन्म से ही अन्याय हुआ है, उसके साथ तुम न्याय कैसे करोगे?
जो तुमने खोया है वो तुम्हें देकर बहन, मैया, बाबा और भाई का प्रेम देकर। केवल यही मार्ग है बहन, इसी से तुम्हारी पीड़ा कम हो सकती है। इसलिए मुझे एक अवसर दो बहन।
ये एकंगा इतनी देर क्यों लगा रही है? सीधे उस Kanha का अंत क्यों नहीं कर देती?
भगवान, मोए तो लग रहा है कि जैसे कोई मछली कांटे में फंसती चली जाती है, फंसती चली जाती है, वैसे ये गंगा बा Kanha की माया में फंसती चली जा रही है, फंसती चली जा रही है। हाँ भगवान।
यदि ऐसे एकंगा उसकी बातें सुनती रही तो वो छलिया केवल बातों से उसका उद्धार कर देगा।
यदि मैं तुम्हें तुम्हारा खोया हुआ परिवार, माता पिता का स्नेह नहीं लौटा पाया, तो उसके बाद तुम मुझे जो भी दंड दोगी मुझे स्वीकार होगा। ये एक छोटे भाई का वचन है अपनी बड़ी बहन से।
किंतु मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ बताओ? आखिर ऐसा क्या अपराध किया था मैंने? संसार का भला तुम्हें करना था और मुझसे मेरा सर्वस्व छीन लिया गया।
बहन, तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर है मेरे पास, सब बताता हूँ। बस एक क्षण के लिए तुम अपना क्रोध त्याग दो और ध्यान से सुनो।
नारायण नारायण। प्रभु, एकंगा सत्य कह रही, उसका प्रश्न भी उचित है। ऐसा अन्याय, ऐसा छल, ऐसी निर्दयता, वो भी paramavatar shri krishna की बहन के साथ, ऐसा क्यों प्रभु? क्यों एकंगा से उसका सर्वस्व छिन गया? क्यों उसे अपनों से केवल वियोग मिला, प्रेम नहीं प्रभु?
देव ऋषि, इसका कारण एकंगा के पूर्व जन्म में छुपा हुआ है।
पूर्व जन्म?
हाँ देव ऋषि, अपने पूर्व जन्म और राम अवतार के समय एकंगा मेरी बड़ी बहन थी और उसका नाम था शांता।
नारायण नारायण। किंतु प्रभु, संसार को इस विषय में कोई विशेष ज्ञान नहीं, ऐसा क्यों प्रभु?
वो इसलिए देव ऋषि क्योंकि मेरे राम अवतार के जन्म से पहले ही मेरी बहन शांता का विवाह ऋषि श्रृंग के साथ हो गया था और विवाह के पश्चात वो कभी अयोध्या नहीं आई। मैं उनसे मिलने के लिए सदैव ललायत रहता था। जब जब उनसे मिलने का अवसर मिला, मैंने अवश्य प्रयास किया। इसे अतिशीघ्र ऋषि श्रृंग के आश्रम में पहुंचा दीजिए।
रघुनंदन, कितने वर्ष हो गए आपको आपकी बहन शांता के नाम पत्र लिखते हुए, किंतु वे आपसे कभी मिलने नहीं आई।
सीते, हो सकता है उन्हें कोई अवसर ही ना मिल रहा हो। अपने परिवार के प्रति भी तो उनके कितने कर्तव्य होंगे।
आप सत्य कह रहे हैं, कदाचित वे आपसे मिलने नहीं आ पा रही, किंतु आपके पत्र का उत्तर तो दे सकती हैं।
लगता है मेरी बहन मुझसे रुष्ट है और इसी प्रकार उन्होंने हमें भुला दिया है। मैं केवल उनका नाम जानता हूं, कभी उनसे मिला नहीं, किंतु मन में एक इच्छा है कि कम से कम एक बार मैं उनके दर्शन कर सकूं, उनसे बातें कर सकूं।
किंतु रघुनंदन, यदि आपकी बहन आपसे मिलने की इच्छा ही नहीं रखती तो आप उनसे कैसे मिलेंगे?
नहीं सीते, उन्हें मुझसे मिलना ही होगा। देव ऋषि, श्री राम जीवन भर अपनी बहन की प्रतीक्षा करते रहे, उनके प्रेम के वियोग में जलते रहे, किंतु उन्हें कभी अपनी बहन शांता के दर्शन नहीं हुए। किंचित उसी भाई के व्याकुल प्रेम का प्रत्युत्तर है एकंगा का ये जीवन।
यही कारण है बहन एकंगा कि इस जन्म में तुमसे तुम्हारा सब छीन गया। जैसे श्री राम अपनी बहन की प्रतीक्षा करते रहे, वैसे ही इस जन्म में तुम्हें अपने प्रियजनों का प्रेम ना मिलने का दुख सहना पड़ा। किंतु बहन, मैं अब भी मानता हूँ कि तुम्हारे साथ ये अन्याय नहीं होना चाहिए था और इन सब का दोषी मैं हूँ। और यदि अपने प्रतिशोध के लिए तुम मुझे मारना चाहती हो तो मैं तैयार हूँ। बहन, अंत कर दो मेरा, अब मैं तुम्हारे सामने से नहीं हटूंगा। बहन, अपने दुख का प्रतिशोध लो बहन, मेरा अंत कर दो बहन, अंत कर दो मेरा।
नहीं Kanha, एक बार तुम्हारी ऋणी होकर मैं इतना कष्ट भोग रही हूं, अब मेरे कारण इसकी पुनरावृत्ति नहीं होगी। और मैं नहीं चाहती कि संसार भी यही कहे कि एक बहन ने अपने भाई का अहित किया, जिसे अपने भाई को अपने हृदय से लगाना चाहिए था, उसने अपने ही भाई का, उसके प्रेम का अंत कर दिया।
मुझे क्षमा कर दो।
नहीं एकंगा, तुम्हारे स्थान पर कोई भी होता तो यही करता जो तुमने किया। तुम निर्दोष हो बहन।
Kanha, किंतु अब मैं क्या करूं? कहाँ जाऊं? मैं संसार में भी नहीं रह सकती, क्योंकि अपने ही प्रतिशोध की अग्नि में जलते हुए अपने ही बुरे कर्मों की कालिमा में घिर गई हूं। अपनी बहन का एक कार्य करोगे?
बहन, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ।
Kanha, तुम साक्षात नारायण का अवतार हो। इस अपराधिनी पर एक उपकार करोगे? मुझे अपनी शरण में ले लो, मेरा उद्धार कर दो। मुझे जीवन मृत्यु के इस बंधन से मुक्त कर दो भाई, मुक्त कर दो।
एवं अस्तु मेरी बहन एकंगा, मैं तुम्हें धारण करता हूँ। आज मैं तुम्हें अपने शरण में लेता हूँ।
नारायण नारायण। प्रभु, Kanha अपनी बहन के प्रेम में ये क्या अनर्थ करने जा रहे हैं? Kanha तो कंस की योजनाओं को जानते हैं ना प्रभु। वे जानते हैं कि कंस अपने आत्मा का एक भाग एकंगा के भीतर स्थापित कर दिया है, फिर भी Kanha एकंगा को धारण कर रहे हैं। ऐसा क्यों प्रभु?
देव ऋषि, Kanha मेरे पूर्ण अवतार हैं। मेरे समान ही वो संपूर्ण सृष्टि को धारण करते हैं। वो परमात्मा है, उनके भीतर संसार की सभी आत्माएं वास करती हैं। और ये तो कंस की आत्मा का मात्र एक भाग है। कंस चाहे जो भी सोच रहा हो, किंतु Kanha तो उसे अपनी शरण में ले ही रहे हैं देव ऋषि।
नारायण नारायण। मैं समझ गया प्रभु, मैं समझ गया। कंस अपनी आत्मा को Kanha के भीतर स्थापित कर उनका अहित करना चाहता है, किंतु कंस ये नहीं जानता कि उसका भी उद्धार निकट है प्रभु।
तुम ही सोचते हित और परहित, सारी सृष्टि तुम में समाहित।
तुम अवतार परम है ईश्वर, जय नारायण जय परमेश्वर।
हो गई <laughs> हो गई स्थापना हो गई। <laughs> मेरा प्रयास सफल हो गया। <laughs> एकंगा की यात्रा पूर्ण हुई। <laughs> आज Paramavatar shri krishna में परमधर्मी भगवान कंस की आत्मा का पवित्रतम भाग स्थापित हो गया। <laughs> चक्रधारी, तेरी आकाशवाणी मिथ्या सिद्ध हुई, तेरी योजना धरी की धरी रह गई। यदि तू मुझे मारना चाहता है तो पहले तुझे इस Paramavatar shri krishna का अंत करना होगा। <laughs> मार इसे। <laughs>